हेलो दोस्तों, आज हम लोग mathematical logic का converse contrapositive इनवर्स सीखने वाले हैं, इसको जिसको सीसीआई रूल बोलते हैं। आपको गारंटेड बोल रहा हूँ, ऐसा रूल आपको Youtube पे किधर भी नहीं मिलेगा, ये सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ जो ये क्वेश्चन को एकदम सिंपल कर देता है। अब देखिए हमें क्या करना है, converse, contrapositive और इनवर्स फाइंड करना है, ठीक है। तो ऐसा कुछ एग्जाम में दिया रहेगा कि find converse, contrapositive and inverse of the given statement. आपको ना एक चीज याद रखना है, वो ये है कि स्टेटमेंट जब भी P implies Q होगी, P implies Q मतलब if and then वाली इक्वेशन होगी, ठीक है। इंप्लाइज को मैंने बोला था if and then होता है। जब भी ऐसी इक्वेशन होगी ना तो ही आप उसका सीसीआई मतलब converse, contrapositive, इनवर्स ले सकते हो। अगर ऐसी नहीं रहेगी स्टेटमेंट तो आप नहीं ले सकते, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन कुछ तो P implies Q में दिया रहेगा। अब अगर आपको उसका converse फाइंड करना है तो आपको क्या करना है, देखो ये, ये चीज याद रखना, ये रिदम याद रखना आपको अच्छे से याद होगा। देखो ये क्या है, P implies Q, तो देखो इसको उल्टा नेगेशन सुल्टा, मतलब पहले मैंने क्या किया, इन दोनों को उल्टा कर दिया, फिर ये उल्टे में क्या लगा दिया, नेगेशन लगा दिया, और फिर ये नेगेशन को सुल्टा, सुल्टा मतलब फिर से उल्टा कर दिया। तो ये होता है सी सी आई। सी में सबसे पहले याद रखना वो converse हो जाएगा। तो ये सी सी आई रूल है, क्या बोलेंगे, उल्टा नेगेशन सुल्टा। तो सेम चीज अभी जैसे क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे बोला if surface area decreases then pressure increases, ऐसा क्वेश्चन दिया। तो आपको if and then दिख गया, ठीक है। तो मैं बोलूंगा यहाँ पे P क्या हो जाएगा मेरा, सरफेस एरिया डिक्रीजेस, और Q क्या हो जाएगा, प्रेशर इंक्रीजेस, और इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, P implies Q। तो जब भी ऐसा दिखा तो अब हम इसमें सीसीआई कर सकते हैं। सीसीआई मतलब converse, contrapositive, इनवर्स। Converse क्या होता है, उल्टा, उल्टा मतलब Q implies P। तो पहली बात तो यहाँ पे देखो इफ और ये P था ना, तो अब ये सेम चीज इसको अगर लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, इफ लिखेंगे Q, Q क्या है, प्रेशर इंक्रीजेस, तो प्रेशर इंक्रीजेस लिख दिया मैंने। फिर क्या है, इंप्लाइज है मतलब then और P वाला पार्ट, P वाला पार्ट मतलब क्या, सरफेस एरिया डिक्रीजेस, ठीक है, डिक्रीजेस यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब सेम चीज यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, उल्टा तो कर दिया, अब नेगेशन लगाना, नेगेशन लगाना मतलब यही सेम चीज रहेगा, मतलब P को मेरे को उल्टा लिखना है, मतलब यहाँ पे प्रेशर इंक्रीजेस आएगा तो यहाँ पे प्रेशर नॉट इंक्रीज लिख देंगे, ठीक है। आपको इंग्लिश नहीं बताना है, यहाँ पे डिक्रीज ऐसा कुछ नहीं बोलना है, सिर्फ आपको नॉट इंक्रीज लिख देना है। तो जैसे कि ये है तो आपको यहाँ पे सेम चीज क्या करना है, if pressure, if pressure do not increases, ठीक है, आपको डिक्रीज लिखने की जरूरत नहीं है, do not लिखना है क्योंकि हम नेगेशन वाला पार्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये बेस्ट रहता है। फिर क्या आ जाएगा, then surface area do not decreases, ठीक है, तो ये वाला पार्ट हमें लिख देना है ऐसा। अब सेम चीज है यहाँ पे, अब मैं क्या करूंगा, इसका उल्टा, मतलब ये वाला पार्ट फिर से उल्टा हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा, इफ ये देखो पहले ये आ जाएगा surface, surface area do not decreases, then pressure do not increase. मतलब आपको सिर्फ इतना याद रखना है, जब भी ऐसा कुछ दिया रहेगा तो आपको क्या करना है, ये जो इफ और देन तो एज इट इज रहेगा। देखो इफ एंड देन तो सेम ही है, देखो इफ एंड देन, ठीक है। आपको क्या करना है, ये दोनों को उल्टा कर देना है। देखो यहाँ पे तो ये क्या देगा, converse, फिर इफ एंड देन तो सेम रहेगा, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, यही सेम चीज में नॉट लगाना है। तो देखो डू नॉट और डू नॉट लिख दिया मैंने, तो ये क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रा पॉजिटिव। अब वो सेम एज इट इज रहेगा और अब इन दोनों को फिर से इंटरचेंज करना है। देखो जो कि ये हो गया, प्रेशर पहले यहाँ पे था, अब वो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये एकदम बेस्ट वे है, ये फॉलो करना आपको गारंटेड आ जाएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM mathematics में मेरा All India Rank 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।